कड़ाके की ठंड जानलेवा होती जा रही है। मौसम विभाग फिलहाल किसी तरह की राहत की उम्मीद नहीं जता रहा है। हमारे साथ चंद्रशेखर आजाद कृषि विश्वविद्यालय के मौसम वैज्ञानिक प्रोफेसर एस एन पांडे हैं, उनसे बात कर लेते हैं क्योंकि 10 साल का रिकॉर्ड एक बार फिर से टूटा है और ये रिकॉर्ड क्या टूटा है इस पर उनसे बात कर लेते हैं। डॉक्टर साहब, क्या रिकॉर्ड बना रहा है मौसम लगातार?
देखिए, अब की बार जो सनशाइन आवर्स होते हैं वो जीरो सनशाइन आवर्स लगातार 11 साल के दसवें साल के बाद आज फिर 10 दिन लगातार। इस इसका मतलब होता है कि धूप बिल्कुल ना निकलना।
ये सनशाइन आवर्स क्या होते हैं?
जब धूप बिल्कुल नहीं निकलती है तो सर्दी रहने की संभावना पूरी रहती है और दिन में गलन भी रहती है। लेकिन एक सबसे ख़ास बात जो हो रही है कि अब की बार कोई भी वेस्टर्न डिस्टर्बेंस वो ताकत नहीं वाले नहीं आए हैं जो मैदानी भागों में, गंगा के मैदानी भागों में, कानपुर मंडल में, उत्तर प्रदेश में जो महावट होती है बारिश कराते थे, वो भी बारिश अभी तक रिकॉर्ड नहीं की गई है। इसके बाद जो बर्फबारी हुई है वो भी जो रिकॉर्ड देने कहने में पता लग रहा है पहाड़ों के कि 40-50 परसेंट या 60 परसेंट तक बर्फबारी हुई है। इन सब कारणों के बावजूद भी सर्दी लगातार है।
आप बता रहे हैं कि पहाड़ों पर 40 से 50 फीसदी बर्फबारी ही हुई है अभी तक जितनी हो जाया करती थी, उसके बावजूद बर्फीली हवाएँ चल रही हैं, कड़ाके की ठंड पड़ रही है, इसका क्या कारण है?
देखिए, अब की बार लानीना होता है जो समुद्र के कुछ पैरामीटर होते हैं, जब वो पूरे होते हैं तो उसको लानीना कहा जाता है। उसमें सी का टेम्परेचर, हवाओं की दिशा और ट्रोपोस्फेयर में कितनी नमी है, ऐसे बहुत से फैक्टर्स होते हैं जो देखे जाते हैं। उसको देखने पे पता लग रहा है कि अब की बार लगातार असाधारण रूप से तीसरे साल फिर लानीना का असर और इफ़ेक्ट लगातार है। तो ग्लोबल में ये देखा जा सकता है, इसका जो लानीना का असर होता है वो पूरी पृथ्वी पर पड़ता है। ऐसा नहीं है।
अच्छा, ये जो ये जो आपने बताया कि 10 दिन तक सनशाइन ज़ीरो है, ये इससे पहले कब हुआ था और क्या इसका इफेक्ट क्या है,
इसके पहले 2011 में सात दिन या आठ दिन था, इसके बाद 2012 या 13 में नौ दिन था। अब की बार वो रिकॉर्ड हो गया कि 10 दिन तक लगातार सनशाइन जीरो, सनशाइन आवर्स जीरो है।
इसका क्या इफेक्ट देखने को मिल रहा है और क्या मौसम किस तरह से आने वाले हैं?
देखिए, इसका इफेक्ट ये लग रहा है कि जनमानस के लिए दिन में अगर धूप निकलती है, तापमान सुबह कितने भी गिर जाएं, उसका असर जनमानस पे कम पड़ता है। उसका असर फसलों पर तो पड़ता है कि भाई टेम्परेचर अगर दो के आसपास पहुंच जाते हैं तो पाला पड़ने की पूरी संभावना हो जाती है। लेकिन अगर दिन में धूप निकलती है तो जनमानस को तकलीफ नहीं होती है, हेल्थ पे कोई दिक्कत नहीं होती है और लोग अपना जो भी काम है वो लगातार कर सकते हैं।
तापमान कितना इस समय रिकॉर्ड किया जा रहा है, कितना रिपोर्ट,
आज चार डिग्री तापमान है जो कमी की श्रेणी में आता है और दोपहर वाला तापमान 12 के आसपास रह रहा है। ये भी एक कोल्ड डे की कंडीशन मानी जा सकती है।
कोई राहत मिलती दिख रही है आने वाले दिनों में?
अभी देखिए, जो तीन दिन राहत हमको दिख रही है वो राहत इस तरह की है कि उत्तर पश्चिमी सर्द बर्फीली हवाएं हमारे गंगा के मैने मैदानी भागों में, कानपुर सहित पूरे उत्तर प्रदेश में नहीं आ रही हैं। लेकिन चौदह तारीख से फिर ये लगातार उसी तरह से आनी शुरू होंगी, तो फिर गलन वाली और ठिठुरन वाली सर्दी फिर शुरू हो सकती है।
तो चौदह तारीख से एक बार फिर से गलन, ठिठुरन और बर्फीली हवाओं का एहसास कराने वाली हवाएं चलेंगी और सर्दी पड़ेगी, इसलिए अपने आप को सुरक्षित रखें। कानपुर से कैमरामैन पंकज निगम के साथ रतीश त्रिवेदी, ABP Ganga.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।